सादर जय श्री कृष्ण मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं महान पुण्य को देने वाली अति पावन मोहिनी एकादशी की व्रत कथा। तो दिनांक 3 मई 2020 को है मोहिनी एकादशी का यह व्रत। तो इस दिन श्रद्धा पूर्वक इस व्रत को करने से और इस व्रत कथा को सुनने से सभी पापों से मुक्ति मिलेगी, सभी प्रकार के रोग, दुख, भय आदि का नाश होगा, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष फलों की भी प्राप्ति होगी और जो मनोकामना होगी वह भी भगवान श्री हरि की कृपा से शीघ्र पूरी होगी। तो मित्रों, ध्यानपूर्वक आप पूरे वीडियो को देखेंगे तभी इसका संपूर्ण फल आपको मिल पाएगा। तो सबसे पहले तो हम एकादशी के व्रत की विधि और महात्म्य इसका जान लेते हैं, क्योंकि बिना विधि के किया गया व्रत पूर्ण फल प्रदान हमको नहीं करता है। तो सूत जी महाराज कहते हैं कि हे ऋषि मुनियों, द्वापर युग में धर्मराज युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से कहा कि हे सर्वेश्वर, एकादशी के व्रत की विधि, महात्म्य एवं उससे प्राप्त होने वाले पुण्य, मनोवांछित फल आदि के बारे में सविस्तार बताने की कृपा करिए। तब भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि हे पांडव श्रेष्ठ, एकादशियां महान पुण्य लाभ व मनवांछित फलों को देने वाली होती है। श्रेष्ठ ऋषि मुनियों को भी इस व्रत का अनुष्ठान यानी व्रत करना चाहिए। कुछ विशेष नक्षत्रों का योग होने पर यह तिथियां जया, विजया, जयंती, पापनाशिनी, मोहिनी आदि नामों से प्रसिद्ध हो जाती है। तो एकादशियों में सभी पापों का नाश करने की शक्ति होती है, इसलिए संसारी मनुष्य को इनका व्रत अवश्य कर लेना चाहिए। जब शुक्ल पक्ष की एकादशी को पुनर्वसु नक्षत्र हो तो वह उत्तम उत्तम तिथि कहलाती है। विधि पूर्वक इसका व्रत करने से मनुष्य निश्चय ही पापों से मुक्त हो जाता है। जब शुक्ल पक्ष की एकादशी को श्रवण नक्षत्र हो तो यह उत्तम तिथि विजया के नाम से प्रसिद्ध हो जाती है। मनुष्यों के द्वारा इसमें किया हुआ दान, ब्राह्मण भोजन सहस्त्र गुना फल को देने वाला हो जाता है तथा हवन और उपवास तो सहस्त्र गुना से भी अधिक फल को देने वाला हो जाता है। जब शुक्ल पक्ष की द्वादशी को रोहिणी नक्षत्र हो तो यह तिथि जयंती कहलाती है। यह सभी पापों को हरण करने वाली हो जाती है। इस तिथि को पूजित होने पर भगवान विष्णु निश्चय ही सभी प्रकार के पापों को नाश कर देते हैं। जब कभी शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि को पुष्य नक्षत्र हो तो उसे पापनाशिनी कहा जाता है। तो जो व्यक्ति एक वर्ष तक प्रतिदिन तिल दान करता है तथा जो केवल पापनाशिनी एकादशी का उपवास करता है, उन दोनों का पुण्य समान हो जाता है। उस तिथि को व्रत रखने पर भगवान श्री हरि प्रसन्न हो जाते हैं। उस दिन प्रत्येक पुण्य कर्म का अनंत गुना फल मिलता है। एकादशी के इस व्रत को करने से स्त्री पुरुष के सात जन्मों के कायिक, वाचिक और मानसिक पापों से उन्हें मुक्ति मिल जाती है। पुष्य नक्षत्र में पड़ने वाली एकमात्र पापनाशिनी एकादशी का व्रत करके मनुष्य एक हजार एकादशियों के व्रत जैसा फल प्राप्त कर सकता है।
उस दिन स्नान, दान, जप, स्वाध्याय, देवताओं की पूजा आदि जो भी कुछ शुभ कर्म किया जाता है उसका अक्षय गुणा फल माना जाता है। इसलिए सभी स्त्री पुरुषों को अपनी शक्ति और सामर्थ्य के अनुसार एकादशी का व्रत अवश्य करना चाहिए। भगवान विष्णु जी की कृपा और पुण्य संचय करने के लिए एकादशी का व्रत करते हैं। व्रत और उपवास में अंतर होता है। किसी भी व्रत में प्रचलित परंपरा के अनुसार सागार, फलाहार आदि लिए जा सकते हैं, परंतु उपवास अधिकतर निराहार किया जाता है। त्रिस्पर्शा पक्षवर्धिनी एकादशी अधिक महत्वपूर्ण और फल को देने वाली हो जाती है। इसी प्रकार यदि दसवीं तिथि को दिन में या रात में एकादशी हो तो द्वादशी युक्त एकादशी का व्रत करना सबसे उत्तम हो जाता है। भगवान महादेव ने पक्षवर्धिनी एकादशी का महत्व भी नारद जी को सुनाया था। यदि अमावस्या अथवा पूर्णिमा आठ दंड की रहे और दिन रात अविकल रूप से रहे तथा दूसरे दिन प्रतिपदा के कुछ अंश चले जाए तो उसे पक्षवर्धिनी एकादशी मानी जाती है। इस एकादशी का व्रत अधिक पुण्यदायिनी और फलदायी हो जाता है। जो भक्त श्रद्धालु स्त्री पुरुष पक्षवर्धिनी एकादशी का महात्म सुनते हैं अथवा पढ़ते हैं उन्हें उस पुण्य फल की प्राप्ति हो जाती है। इस पक्षवर्धिनी एकादशी के समान ही त्रिस्पर्शा एकादशी के व्रत का वर्णन किया गया है। यदि किसी एक तिथि के एक दिन एकादशी द्वादशी तिथि आ जाए तथा रात्रि में अंतिम प्रहर में त्रयोदशी तिथि आ जाए तो ऐसी एकादशियां त्रिस्पर्शा एकादशी कहलाती है। इसका व्रत करने से अनंत गुणा फलों की प्राप्ति हो जाती है। तो शास्त्रकारों ने व्रत का स्तर इस प्रकार से स्थित किया है। अपनी श्रद्धा और भक्ति के अनुसार जो संभव हो आपको कर लेना चाहिए। पहला तो निर्जल व्रत होता है, दूसरा उपवास व्रत और तीसरा केवल एक बार अन्न रहित दुग्ध आदि पेय पदार्थ ग्रहण करना। चौथा नक्त व्रत यानी दिन भर उपवास रह करके रात्रि में फलाहार करना। पांचवा एक भुक्त व्रत, किसी भी एक समय फलाहार लेना। अशक्त हो, वृद्ध हो, बालक हो, रोगी हो, जो भी व्रत नहीं कर सके यथासंभव अन्न आहार का परित्याग तो एकादशी के दिन कर लेना चाहिए। अन्न का त्याग तो आपको कर ही देना चाहिए। तो वर्तमान समय में सांसारिक मनुष्य की स्वाभाविक प्रवृत्ति भोग विलास आनंदपूर्ण जीवन की ओर ज्यादा रहती है। अतः इस मनोवृत्ति को सीमित करते हुए सत्कर्म में, ईश्वर की आराधना में नियमित हमको संलग्न रह करके व्रत पर्वों को करना चाहिए। अपनी लगन, परिश्रम और ईमानदारी से दैनिक कार्यों को धर्म और कर्तव्य परायणता से करते रहना चाहिए। मन, वचन और कर्म से भगवान को साक्षी मान करके अच्छे कर्म ही हमको करना चाहिए। एकादशी के धार्मिक व्रतों के उद्देश्य में यह अंतर्निहित है, इसी से एकादशी के व्रत का फल मिल पाता है। तो सामाजिक मान सम्मान, प्रसिद्धि, यश और संपन्नता में भी इससे वृद्धि हो जाती है। तो एकादशी की तिथि को प्रातःकाल सूर्योदय से पहले उठकर के पवित्रता के लिए स्नान कर लेना चाहिए। फिर भगवान के सामने शुद्ध घी का दीपक जला करके इस व्रत का संकल्प लेना चाहिए। दोपहर को भी संकल्प के अनुसार स्नान आप कर सकते हैं। इस दिन मिट्टी लगाने का विधान भी होता है। यदि हो सके तो मिट्टी से आप स्नान करें। मिट्टी से आप इस प्रकार से प्रार्थना कर सकते हैं। मिट्टी से स्नान करने वाला अनंत गुणा फलों को प्राप्त कर लेता है। तो मिट्टी से इस प्रकार से आपको प्रार्थना करना चाहिए कि हे वसुंधरे, तुम्हारे ऊपर अश्व और रथ हमेशा चला करते हैं। भगवान विष्णु ने भी वामन अवतार धारण करके तुम्हें अपने पैरों से नापा था। हे मृतिके, मैंने पूर्व काल में जो पाप कर्म किए थे, मेरे उन सभी पापों को दूर करने की आप कृपा करिए। तो ऐसा करके मिट्टी का लेप करके आप स्नान करेंगे तो कई कई जन्मों के पापों का नाश हो जाएगा। तो धर्मशास्त्रों के अनुसार दसवीं की शाम से द्वादशी को दोपहर तक निराहार रहने, एकादशी की रात्रि को जागरण करने पर ही सभी एकादशियों के व्रत का पूरा पूरा फल मिल पाता है। जो एकादशी को निराहार रहते हैं परंतु रात्रि भर जागरण नहीं करते हैं, उनको व्रत का आधा फल प्राप्त हो पाता है। जो व्यक्ति एकादशी को एक समय फलाहार लेते हैं और रात्रि जागरण नहीं करते हैं, उनको मात्र एक चौथाई व्रत का फल मिलता है, जबकि एकादशी के दिन अन्न खाना पाप बताया है धर्म ग्रंथों में। व्रत रखने वाले स्त्री पुरुष को स्नान करने के पश्चात धूप दीप नैवेद्य से भगवान श्री हरि की पूजा करना चाहिए। भगवान श्री हरि की पूजा में तुलसी पत्र अवश्य उपयोग में लेना चाहिए। नैवेद्य में भी उनको तुलसी पत्र चढ़ाना चाहिए और श्री हरि के ऊपर भी तुलसी पत्र चढ़ाना चाहिए और रात्रि के समय दीप दान करना चाहिए। तो यह सब कर्म सभी प्रकार के क्रोध, लोभ, मोह का त्याग करके सत्कर्म भाव से आपको करना चाहिए। इस दिन रात्रि को सहवास नहीं करना चाहिए। ब्रह्मचर्य का पालन आपको विशेष रूप से करना चाहिए। झूठ नहीं बोलना चाहिए और चोर पाखंडी परिस्त्रीगामी को यह व्रत नहीं करना चाहिए। भक्ति युक्त होकर के रात्रि में जागरण करना चाहिए, भजन आदि में समय व्यतीत करना चाहिए। अपनी अपनी शक्ति और श्रद्धा के अनुसार ब्राह्मणों को दान दक्षिणा देना चाहिए और प्रणाम कर से कर, करके उनसे त्रुटियों के से क्षमा मांग मांग लेना चाहिए और प्रणाम करके उनसे त्रुटियों के लिए क्षमा मांग लेना चाहिए। जिस प्रकार कृष्ण पक्ष की एकादशी का व्रत करते हैं, ठीक वैसा ही शुक्ल पक्ष की एकादशी का व्रत हमको करना चाहिए और पारण की विधि इस प्रकार से है। द्वादशी के दिन पहले ब्राह्मण को भोजन करवाना चाहिए। जो ऐसा करने में असमर्थ हो तो ब्राह्मण भोजन के निमित्त कच्चा भोजन सामग्री सुपात्र ब्राह्मण को एक थाली में सजा करके देना चाहिए। हरिवासर में पारण करना निषेध बताया गया है। तो दिन के पहले पहर में आपको इस व्रत का पारण कर लेना चाहिए, यानी द्वादशी के दिन प्रातःकाल नौ बजे से पहले पहले आपको इसका पारण अवश्य कर लेना चाहिए। एकादशी के व्रत करने वाले मनुष्य यदि सभी नियमों का पालन कर सके तो यह व्रत उन्हें पूर्ण फल देने वाला सिद्ध हो जाता है। हेमंत ऋतु में मार्ग शीर्ष मास आने पर कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को इसका उपवास व्रत धारण करना चाहिए।
उसकी विधि इस प्रकार से है, शुद्ध मन से स्त्री पुरुष दसवीं को सदा एक भुक्त रहे और दिन में एक बार भोजन करें। दिन के आठवें भाग में जब सूर्य का तेज मंद पड़ जाए तो उसे नक्त भोजन समझना चाहिए, रात्रि को भोजन नहीं करना चाहिए। सभी विवाहित स्त्री पुरुषों को तारे दिखाई देने पर नक्त भोजन का विधान होता है और सन्यासियों के लिए दिन के आठवें भाग में अर्थात रात्रि में भोजन का निषेध बताया गया है। सन्यासियों को रात्रि में भोजन आदि नहीं लेना चाहिए। तो इस दिन पूजन की विधि इस प्रकार से रहेगी। इस दिन पूजन करने वाले स्त्री पुरुष स्नान करने के बाद स्वच्छ पीले या सफेद वस्त्र पहने, धोती दुपट्टा आदि पहन लेवे। पूजन प्रारंभ करने से पहले अपना मुख पूर्व दिशा की ओर करके आपको बैठना चाहिए और यदि आप जोड़े सहित पूजन करते हैं तो अपनी पत्नी को अपने दाहिनी ओर बैठा करके गठबंधन जोड़ करके पूजन आरंभ करना चाहिए। कुशा या आम के पत्तों से अपने शरीर के ऊपर और पूजन सामग्री के ऊपर जल छींटना चाहिए। तीन बार भगवान का नाम उच्चारण करके जल पीना चाहिए, फिर हाथ धो लेना चाहिए। डाब की कुशा की पवित्री पहनना चाहिए, अंगूठी बना करके अपने हाथ में फूल और चावल लेकर के भगवान गरुड़ जी का और विष्णु भगवान का ध्यान करना चाहिए। फूल अक्षत मूर्ति पर आपको चढ़ा देना चाहिए। इसके पश्चात भगवान श्री हरि की, गरुड़ जी की श्रद्धापूर्वक पूजन करना चाहिए। धूप दीप नैवेद्य अर्पण करने के पश्चात उनकी आरती उतारना चाहिए और हाथ जोड़ करके उनसे प्रार्थना करना चाहिए। तो इस प्रकार पूजन करने से अनंत गुणा फलों की प्राप्ति होगी। फिर पूजन करने के पश्चात इस व्रत कथा को श्रद्धापूर्वक सुनना चाहिए। इस दिन की व्रत कथा इस प्रकार से है। भगवान श्री कृष्ण जी कहते हैं कि वैशाख मास में शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम मोहिनी एकादशी है। इस एकादशी का व्रत करने से मनुष्य सभी पापों और दुखों से मुक्त हो जाता है, सांसारिक मोह ममता से उसको छुटकारा मिल जाता है। तो अब मैं तुमको इससे संबंधित एक कथा सुनाता हूँ, तुम ध्यानपूर्वक श्रद्धापूर्वक उसे श्रवण करोगे तभी इसका संपूर्ण फल आपको मिलेगा। सरस्वती नदी के सुंदर तट पर भद्रावती नामक एक सुंदर नगरी थी। वहां द्युतिमान नामक चंद्रवंशी राजा राज्य करता था। उस नगरी में धनपाल नामक धनवान पुण्यवान एक वैश्य निवास करता था। वह वैश्य अत्यंत धर्मात्मा धर्मात्मा और विष्णु भगवान का भक्त था। उसने नगर में अनेक अन्न क्षेत्र, प्याऊ, कुएं, सरोवर, धर्मशाला आदि बनवाए थे। उसने जगह जगह पर सड़कों पर आम, जामुन, नीम आदि के अनेक उपयोगी वृक्ष भी लगवाए थे। उस वैश्य के जो है पांच पुत्र थे। उनमें धृष्ट बुद्धि नाम का पांचवा पुत्र अत्यंत पापी दुष्ट प्रकृति वाला था। वह न तो ब्राह्मणों का कभी आदर करता था, न कभी पितरों का सम्मान करता था। वह वेश्यागामी जुआरी हो गया था। वह मद्यपान तथा मांस आदि का सेवन करने लगा था। अनेक कुकर्मों में वह अपने पिता के धन को नष्ट किया करता था।
अनीतियों से तंग आकर के उसके पिता व उसके भाइयों ने उसे घर से निकाल दिया। परिवार के अन्य संबंधी भी उसकी निंदा किया करते थे। घर से निकलने के कुछ समय तक तो उसने अपने गहने, वस्त्र आदि बेच करके अपना जीवन निर्वाह वह करता रहा। जब उसके पास सारा धन नष्ट हो गया तो उसके संगी साथियों ने भी उसका साथ छोड़ दिया था। अब वह भूख प्यास से व्याकुल रहने लगा था। अन्य कोई आर्थिक साधन नहीं रहने के कारण रात में वह चोरी करने लगा। एक बार वह राजा के सिपाहियों के द्वारा पकड़ा गया। सिपाहियों ने उसको वेश्य का पुत्र जान करके छोड़ दिया, मगर जब दूसरी बार फिर पकड़ा गया तब उन्होंने उसे राजा के सामने उपस्थित कर दिया। राजा ने उसे कारागार में बंद करवा दिया। उसके व्यवहार को समझ करके राजा ने उसे नगर से बाहर ही निकाल दिया था। वह वन में चला गया और पशु पक्षियों को मार करके खाने लगा। कुछ समय के बाद वह बहेलिया ही बन गया था, यानी शिकारी बन गया था। कई बार बहुत दिनों तक शिकार भी उसे नहीं मिलता था तो उसे भूखे ही रहना पड़ता था। तो एक दिन की बात है, एक दिन वह भूख प्यास से दुखी होकर के शिकार की खोज करते हुए वन में भटकते हुए कौंडिन्य ऋषि के आश्रम पर जा पहुंचा। तो वह वैशाख का महीना था। कौंडिन्य ऋषि गंगा स्नान करके आ रहे थे। अचानक ऋषि ने अपने गीले वस्त्रों को झटकारा। उनके भीगे वस्त्रों के छींटों से जल की कुछ बूंदें धृष्ट बुद्धि पर पड़ गई। ऋषि की तपस्या और गंगा जल का स्पर्श पा करके धृष्ट बुद्धि को कुछ सद्बुद्धि आई। वह मुनि के सामने हाथ जोड़ करके कहने लगा कि हे मुनि, मैंने अपने जीवन में बहुत सारे पाप कर्म किए हैं। आप उन पापों से मुक्ति का कोई ऐसा साधारण सा उपाय बता दीजिए जिसमें अधिक श्रम व धन नहीं खर्च करना पड़े, क्योंकि मेरे पास धन नहीं है। तब ऋषि ने कहा कि वैशाख मास शुक्ल पक्ष में मोहिनी एकादशी का व्रत तुम श्रद्धा पूर्वक करो, इससे तुम्हारे सारे पाप जल करके भस्म हो जाएंगे। तो मुनि के वचनों को सुन करके वह अत्यंत प्रसन्न हुआ। उनके द्वारा बताई गई विधि के अनुसार उसने मोहिनी एकादशी का यह पावन व्रत किया। तो गुरु वशिष्ठ ने भी भगवान श्री राम को यह वर्णन सुनाया था। वशिष्ठ जी ने कहा कि हे राम, इस व्रत के प्रभाव से धृष्ट बुद्धि के पाप नष्ट हो गए थे और अंत में वह गरुड़ पर बैठ करके विष्णु धाम को चला गया था। इस व्रत इस व्रत के प्रभाव से पद, मोह, माया सब कुछ नष्ट हो गए थे। उसके पाप सारे जल करके भस्म हो गए थे। अंत में सदगति उसे प्राप्त हो गई थी। इसके महात्म्य को पढ़ने अथवा सुनने से एक हजार गौदान के पुण्य के बराबर फलों की प्राप्ति हो जाती है। संत कृपा प्राप्त हो जाने पर तो कठिन से कठिन कार्य भी सरल हो जाते हैं। तो यह जो वर्णन है, कूर्म पुराण के अनुसार यह कथा वर्णित की गई है। इसमें फलाहार इस प्रकार से लिया जा सकता है। इस दिन गोमूत्र का आपको सागार लेना चाहिए, यानी सागार के रूप में थोड़ा सा गोमूत्र लेना चाहिए। और इस व्रत में दूध और दूध से बनी मिठाई या पदार्थ, सभी प्रकार के फल इसमें आप सेवन कर सकते हैं। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।